नई साल के पहले ही दिन हो गया एक बेटी के साथ कांड। नई दिल्ली के सुल्तानपुरी इलाके में भाई साहब, पाँच लड़कों ने दारू पीकर पाँच किलोमीटर तक एक लड़की को स्कूटी में टक्कर मारी और पाँच किलोमीटर तक उसे खिंचेड़ के ले गए। पहले उस बेचारी लड़की के भाई साहब कपड़े इनके छीतड़े छीतड़े उड़ गए, उसके बाद शरीर का एक एक हड्डी, मांस सब निकल के बाहर गिर गया। एक गरीब बेटी, एक अपने घर को चलाने वाली सुपुत्री, जिसके घर में चार बेटियाँ और थी और दो छोटे भाई जो कि एक नौ साल का, एक तेरह साल का है। एक बड़ी बहन है जिसकी शादी हो चुकी है। अपने घर को अकेली चलाने वाली थी जिसका पापा भी नहीं था। इसलिए मैं कह रहा हूँ मेरी बहनों, ये दिल्ली तुम्हारे लिए सेफ़ नहीं है। हर बार ऐसे कुछ ना कुछ कांड होते जाते हैं, भाई आवाज़ उठती रहती है, मगर कुछ नहीं होता। और मुझे अब तो कोई उम्मीद भी नहीं है, क्योंकि ऐसे होता रहता है। भाई लोग बोर होने लग गए अब तो इन चीजों से, जैसे पहले रेप केसेस से बोर हो गए थे ना, अरे रेप तो रोज होते रहते हैं, ऐसे अब इतने बड़े बड़े कांड अब लोग यूँ ही कर देते हैं, क्योंकि सबको पता है कुछ नहीं होना। जो ठीक ठाक पैसे वाला है वो पैसे भरता है, दो महीने चार महीने छह महीने में जेल से बाहर। जो थोड़ा हल्के घर का है उसको भी कोई ना कोई छुड़ा ही लेता है। मेरी सरकार से एक हाथ जोड़ के विनती है, आप एक मज़बूत कानून क्यों नहीं बना रहे? क्यों हमारी बहन बेटियाँ सेफ़ नहीं है दिल्ली में? क्या किसी लड़की को हक नहीं है वो रात में अपने घर नहीं जा सकती चल के? भाई साहब वहीं का एक भाई है जिनके सामने ये कांड हो रहा था, उसने डेढ़ घंटे तक बार बार पुलिस वालों को फ़ोन किया, लोकेशन दे रहा था बेचारा। भाई साहब पुलिस नहीं आई। पुलिस जब आई, जब वो लड़की की लाश को छोड़कर, मारकर लड़की को छोड़कर और भाग गए थे, और फिर किसी ने दोबारा फ़ोन करा कि भाई साहब लाश पड़ी है अब तो आ जाओ। पुलिस जब पहुँची वहाँ, जब तक कोई पुलिस नहीं आई, अगर पुलिस उसी समय कार्रवाई कर देती ना भाई, जिस समय उस लड़की को बॉनेट के नीचे घसेड़ घसेड़ कर ले जा रहे थे, तो मेरे भाई हो सकता था एक परसेंट वो लड़की बच जाती। मेरी बहनों तुम सेफ़ नहीं हो और ना ही तुम्हारे लिए कोई कानून है हमारे देश में। अरे कहीं भी कुछ भी हो जाता है, ये तो फिर भी देश की, हमारे देश की राजधानी है भाई। जब यहाँ हमारी लड़कियाँ सेफ़ नहीं है तो कहाँ सेफ़ है? और अब वहाँ पर प्रदर्शन हो रहा है, सभी औरतें लेडीज है उस गरीब बच्ची के लिए आवाज उठा रही है, और मुझे लगता नहीं है, दिल से बता रहा हूँ कि कोई इंसाफ मिलेगा। अगर सरकार तक ये वीडियो पहुँच जाए आप सबके शेयर करने से, तो मैं इतना जरूर कहूंगा उस लड़की के घर में कुछ सहारा लगा देना, जिससे कि वो और उसकी जो और छोटी बहनें हैं, छोटे भाई हैं, उनका घर संभल जाए। हर नई साल पर ऐसे ही होता है, कोई पी के चल रहा है, कोई किसी को ही मार रहा है। तुमने एक परिवार का नाश कर दिया। इस बच्ची के लिए इस वीडियो को शेयर कर देना। हो सकता है इस वीडियो को शेयर करने से ये वीडियो कोई ऐसा कानून लाने में मदद कर दे, सरकार की आँखें खोल दे और कोई ऐसा मज़बूत कानून आ जाए जिससे मेरी बहन बेटी खुल के चल सके रोड पर।